तेरी रहबरी पर अब भी इतना यकी मुझको सरे राह लूटा गया हूँ पर तू मेरा खुदा है। उत्तर प्रदेश में इस बार भगवा आंगन में संतुलन सामंजस से और परसपरत्याक की राजनी देखने को मिल रही है। यूपी में योगी विरोधी खेमे को एक हद तक धार देने के बाद उनके होसलों को भी कुंद किया गया है। बात योगी मंत्री मंडल के गठन की करें तो योगी ने जो लिस्ट अपनी ओर से हाई कमान को सौपी थी उसमें डिप्टी सीम के तौर पर उन्होंने अपनी ओर से तीन नाम दिये थे। केशब प्रसाद मौर्या के काट के रूप में स्वतंत्र देव सिंग का नाम था जो वहां पिछडी राजनीत के जंडावर्दारों में शुमार होते हैं। योगी ने दिनेश शर्मा की जगह एक ब्रह्मन चेहरे ब्रजिश पाठा का नाम दिया था अपने डिप्टी नंबर दो के लिए। डिप्टी नंबर तीन के लिए योगी ने एक जाटब अफसर असीम अरून का नाम सुझाया था। वहीं दिल्ली की लिस्ट में डिप्टी सीम के लिए जो ती नाम शामिल थे। वे थे केशब प्रसाद मौरिया जो पिछडी जाती से तालुक रखते हैं। मौरिया के चेहरे पर लड़ा था। तब वे भाजबा के प्रदेश अध्यक्ष थे। इस पार भी पिछडे वोट थोक भाव में मौरिया की वज़ा से ही भाजबा को मिले हैं। फिर समझोता का प्रारूप तैह हुआ और दोनों पक्षों में सहमती बनी कि एक उपमुखमंत्री योगी के लिस्ट से होगा और दूसरा दिल्ली की लिस्ट से।